दोस्तों नमस्कार, यहाँ हम बात करते हैं आयुर्वेद योग के किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक संतुलित कर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूंगा मोटापा के बारे में। मोटापा यानी शरीर में अतिरिक्त चर्बी का बढ़ना। यह चर्बी बाहरी एवं आंतरिक दोनों ही शरीर के लिए नुकसानदायक होती है और कहते भी है कि मोटापा सभी रोगों की जड़ है। आज के दूषित असंतुलित आहार विहार के कारण मोटापा एक बड़ी समस्या बनता जा रहा है हमारे देश में, जिसके कारण अनेक प्रकार की बीमारियां जैसे उच्च रक्तचाप, मधुमेह, हृदय रोग, जोड़ों घुटनों के दर्द, पाचन संबंधी रोग और ये कह सकते हैं कि सब प्रकार के लाइफस्टाइल बीमारियां इससे हो रही है। पहले इससे हो रही है। पहले तो एक बड़ी उम्र के बाद ही मोटापा दिखाई देता था, मगर आज बच्चे भी इसकी गिरफ्त में आ रहे हैं। इसका क्या समाधान है? इसलिए अब समय आ गया है कि हमें जितने जल्दी हो सके जागरूक हो जाना चाहिए, नहीं तो आने वाला समय और भयंकर जटिल होने वाला है। इसलिए आवश्यकता है हमें अपना वजन नियंत्रित करने की, इसके लिए उचित संतुलित पौष्टिक भोजन लेने की। इसके लिए यूँ तो विशेषज्ञ के अनुसार भोजन का चार्ट बनाकर उसके अनुसार इसका पालन करना चाहिए, मगर फिर भी हम अगर कुछ बातों नियमों को का को अपने जीवन में अपनाते हैं तो मोटापा से पूरी तरह से बच सकते हैं। जैसे भोजन में वसा, चिकनाई जैसे घी, दूध, मक्खन, तली भुनी चीज़ें, गरिष्ठ भोजन, बाजारी भोजन, प्रिजर्वेटिव भोजन, कुरकुरे, बिस्कुट, कोल्ड ड्रिंक्स, मांस, मदिरा आदि, किसी भी प्रकार का नशा आदि से पूरी तरह से परहेज कर एवं कम मात्रा में लेने से मोटापा से बच सकते हैं। भोजन में सब्जियों का रस, मौसमी फल, सलाद और फलों का जूस तथा सूप आदि की मात्रा अधिक होनी चाहिए। चीनी का सेवन एवं चीनी से बने पदार्थ जैसे किसी भी प्रकार की मिठाइयाँ आदि से बिल्कुल परहेज करना चाहिए। वैसे भी चीनी स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक ही है। जहाँ तक हो सके क्रीम निकाला निकला हुआ दूध पीना चाहिए। दिन में दो या तीन बार नींबू का पानी पीना चाहिए। चावल एवं रोटियों आदि कम मात्रा में लेनी चाहिए। भोजन का समय निश्चित होना चाहिए और वहाँ भी आयुर्वेद के अनुसार सुबह का भोजन कैसा होना चाहिए, दिन का भोजन कैसा होना चाहिए, रात का भोजन कैसा होना चाहिए, उसके अनुसार भोजन करना चाहिए। दिन भर में खाते नहीं रहना चाहिए। जीवन में जैसा भोजन करना आवश्यक है, उसी प्रकार परिश्रम व्यायाम को भी जीवन का अभिन्न हिस्सा बना देना चाहिए। व्यायाम इतना ज़रूर होना चाहिए जिससे शरीर से पसीना निकल जाए। इसके लिए कोई भी शारीरिक कार्य से लेकर टहलना, कोई भी खेल खेलना आदि जो भी हो सके अवश्य करना चाहिए और हो सके तो प्रतिदिन या हफ्ते में दो या तीन दिन पूरे शरीर की मालिश करनी चाहिए। उपवास या व्रत रखना चाहिए, यह भी मोटापा को कम करता है। साथ ही योगासन जैसे सूर्य नमस्कार, चक्रासन, वज्रासन, मकरासन, हलासन आदि कर सकते हैं। जहाँ तक हो सके हमेशा सक्रिय जीवन जीना चाहिए और इन उपायों को करने से शरीर का शुद्धिकरण करने से मोटापा हो ही नहीं सकता और हो भी गया तो मोटापा ख़त्म हो जाता है। इन उपायों के बावजूद भी अगर मोटापा फिर भी हो रहा है, विशेषज्ञ से सलाह लेकर या वैद्यकीय परामर्श लेकर रोगी की प्रकृति के अनुसार आयुर्वेद की अनेक दिव्य जड़ी बूटियों को अपनाकर हम मोटापा से अस्थायी रूप से ख़त्म कर सकते हैं।